विभाजन के बाद बनी Indian Muslim, Indian Union Muslim League के पहले अध्यक्ष मोहम्मद इस्माइल, मोहम्मद अली जिन्ना की मुस्लिम लीग के मद्रास प्रेसिडेंसी के अध्यक्ष थे। वो मद्रास प्रेसिडेंसी में उस जमाने में लगभग पूरा दक्षिण भारत आता था और मोहम्मद इस्माइल के टाइम में दक्षिण भारत की 30 में से 30 मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसीज मुस्लिम लीग ने जीती थी। जिन्ना की मुस्लिम लीग ने 1946 में जीती थी और 95% मुस्लिमों का वोट प्राप्त किया था। और मैं कांग्रेस के लोगों को बता देना चाहता हूं, अगर जिन्ना को उपाधि थी कायदे आजम तो मोहम्मद इस्माइल को उपाधि थी कायदे मिल्लत, यानी दक्षिण भारत के जिन्ना की तरह वो माने जाते थे। और इतना ही नहीं, आजादी के बाद ऐसा भी नहीं कि उनका कोई हृदय परिवर्तन हो गया था। 17 अगस्त को उन्होंने आजादी के बाद 47 में एक बयान दिया है कि उन्हें वैसे ही मुस्लिम पृथक निर्वाचन क्षेत्र चाहिए जैसे कांग्रेस ने 1916 से दिला रखे थे। अर्थात मुस्लिम्स के लिए अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं चाहिए, उसमें वोट देने का अधिकार भी सिर्फ मुस्लिम्स को होगा, जिसको लेकर संविधान सभा में सरदार पटेल ने उनकी अच्छी खबर ली थी। और उनके दूसरे नेता बी पोकर साहब, उन्होंने भी इसी चीज की वकालत की थी। तो नाम बदल लेने से करेक्टर नहीं बदल जाता। और मैं कांग्रेस से भी कहना चाहता हूं, गांधी जी का नाम रख लेने से वो करेक्टर नहीं आ जाता। और मैं यह भी कहना चाहता हूं कि बहुत बार यह हो गया, अनाप शनाप के उदाहरण देकर वीर सावरकर जी का अपमान करना और महात्मा गांधी जी की दुखद हत्या के साथ उन्हें जोड़ने का प्रयास करना। तो यदि उन्होंने किताब कोट की है तो मैं भी किताब कोट करके बोल रहा हूं। एक बड़े लेखक हुए हैं मनोहर मालगांवकर, जिन्होंने किताब लिखी the man who killed Gandhi in 1978, और उनका कोई संघ से कोई कनेक्शन नहीं था। उस किताब में वो लिखते हैं कि जब गांधी जी की हत्या संबंधी मुकदमा चल रहा था तो उनके वकील एम बी पोपटकर साहब को डॉक्टर अंबेडकर फोन करते हैं और मिलने के लिए बुलाते हैं। और उस किताब में लिखा है, मैं नहीं कह रहा हूं कि डॉक्टर अंबेडकर को कोट करते हुए वो लिख रहे हैं कि डॉक्टर अंबेडकर का कहना है कि आपके क्लाइंट सावरकर पर कोई केस नहीं बनता, फिर भी उसको लेकर जबरदस्ती उन्हें फंसाने का प्रयास किया जा रहा है और कैबिनेट के तमाम सदस्य इससे नाराज हैं। मैं फिर कोट कर रहा हूं, यह हमारा वक्तव्य नहीं है, भाजपा संघ का वक्तव्य नहीं है, या मनोहर मालगांवकर ने अपनी किताब में कोट किया और वो कोई उस प्रकार के राइटर से के थ्रू नहीं है जिसका जयराम रमेश जी उल्लेख कर रहे थे।
और सावरकर जी छूट गए। अब मैं पूछना चाहता हूं कांग्रेस से, शायद आप में से बहुत से लोगों को आज की युवा पीढ़ी को न याद हो कि लाल किले में मुकदमे में निर्णय होने के बाद भी अंतिम निर्णय उस अदालत में नहीं हुआ। उस समय पंजाब हाई कोर्ट की जो बेंच थी शिमला, उसमें जाकर मुकदमा हुआ और फाइनल सजा वहां से हुई। पर नेहरू सरकार सावरकर जी के खिलाफ हाई कोर्ट में क्यों नहीं गई? अगर उनको किताब में लिखी बात के ऊपर कोई ऐतराज है तो क्यों नहीं गए? क्योंकि उन्हें पता था धेले भर का कोई भी सबूत नहीं था। निराधार आरोपों के आधार के ऊपर इस प्रकार के निरर्थक अनर्गल आरोप वो सदैव लगाते रहते हैं। और एक संदर्भ और बता दूं, Muslim League is absolutely secular and RSS is communal. यह आज का एजेंडा नहीं है, यह नेहरू जी के जमाने का एजेंडा है। आप लोग जाके चेक करिएगा, selected works of Jawaharlal Nehru, शायद सीरीज टू या थ्री में जाके आप चेक कर लीजिएगा। पांच जनवरी 1948 को गांधी जी की हत्या से 25 दिन पूर्व सारे मुख्यमंत्रियों को नेहरू जी का लिखा हुआ पत्र है जिसमें वो कह रहे हैं मुस्लिम लीग की बैठकों से कोई दंगे होने की संभावना है, इसको मैं उतना खतरनाक नहीं मानता हूं। हिंदू और सिख सांप्रदायिकता खतरनाक मोड़ ले रही है और आप सब लोग आरएसएस के ऊपर सख्ती क्यों नहीं बरत रहे हैं? तो ये विचार जो है खानदानी है, ये सोच सोच उनकी रूहानी है। इसलिए मैं पुनः यह कहना चाहता हूं कि गीता प्रेस गोरखपुर के मुद्दे के ऊपर जिस प्रकार का चरित्र कांग्रेस ने दिखाया है, यह उनकी भारत, भारतीयता, भारतीय संस्कृति, हिंदू धर्म और स्वयं महात्मा गांधी जी के आदर्शों के प्रति अवमानना का स्पष्ट प्रमाण है। धन्यवाद।
कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं।
एक, एक, एक सवाल ये है सर, तुषार गांधी ने भी विरोध किया है जिस तरह से गीता प्रेस को दिया गया
मान्यवर, अब देवदास गांधी जी तो उनसे पहले की पीढ़ी के हैं, उनके बारे में पत्र उपलब्ध है। अब हम गांधी जी की सुनिए, कही बात से लिखी बात का महत्व अधिक होता है, ठीक? और परिवार का व्यक्ति कहे उसके मुकाबले सीधे वह व्यक्ति लिखे उसका महत्व अधिक होता है। तो हम गांधी जी के लिखे दो पत्रों को अधिक महत्व दें अथवा उनके परिवार के किसी व्यक्ति की बात को।
Sudhanshu sir, we know that how uh, this rampant violence leading up to the panchayat polls and it, the matter came to the Supreme Court. High Court directed the state government to ask for the central forces. The matter is now being heard in the Supreme Court. Supreme Court has clearly asked the state election commissioner, uh, commission and the West Bengal government that why exactly Are you objecting to deployment of the central forces? So the, uh, you think it's need of the hour that the central forces should be deployed, sir?
Just
हिंदी में भी बोल दीजिए।
यही ठीक है, both in Hindi and English. Just we came to know about this, that the Honorable Supreme Court, in a way, has shown a clear mirror to the West Bengal government. They have been totally exposed. Supreme Court has said that the state election commissioner itself asked for deployment of the forces. And now, now you are opposing the deployment of the forces. In a way, you are ridiculing your own previous stand. And this also shows that there is some nefarious design which is going on, and particularly when this type of rampant violence is very much there in the public domain. तो यह सर्वोच्च न्यायालय का जो निर्णय का संदर्भ है या टिप्पणी है, वो अभी हाल ही में ध्यान में आई है, जिसमें पश्चिम बंगाल की सरकार और पश्चिम बंगाल का चुनाव आयोग पूरी तरीके से एक्सपोज हो गया है। सर्वोच्च न्यायालय का यह ऑब्जर्वेशन है कि यदि राज्य चुनाव आयोग ही यह पहले मांग करता है कि सुरक्षा बलों की अतिरिक्त तैनाती की जानी चाहिए और फिर वही न्यायालय में आता है कि सुरक्षा बल की तैनाती नहीं की जानी चाहिए। बहुत स्पष्ट रूप से उन्होंने यह कहा है कि चुनाव आयोग का काम सिर्फ यह मांग करना है कि सुरक्षा बल चाहिए या नहीं चाहिए, चाहिए तो कितने चाहिए, कौन सा सुरक्षा बल चाहिए और कैसा सुरक्षा बल चाहिए, यह चुनाव आयोग के अधिकार क्षेत्र में नहीं है। तो जब आप स्वयं मांग रहे हैं कि मुझे अतिरिक्त केंद्रीय सुरक्षा बल चाहिए, तो केंद्रीय सुरक्षा बल या राजकीय सुरक्षा बल, उसमें आप भेद कैसे कर सकते हैं? मुझे लगता है एक बार फिर अपनी पूर्ववर्ती प्रवृत्ति के चलते एक नहीं अनेक बार अदालत की चौखट पर पश्चिम बंगाल की तृणमूल सरकार, जो कि इन चुनावों में इतने वीभत्स हिंसा के दृश्यों को देख रही है, पहले भी कई बार अदालत की चौखट पर औंधे मुंह गिरी है, वही दृश्य इस बार पुनः दिखाई पड़ रहा है।
रविकांत राय जी।
सुधांशु जी, अरविंद केजरीवाल के शीश महल के मामले में विजिलेंस डिपार्टमेंट ने पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों को नोटिस भेजा है और प्रथम दृष्टया यह पाया गया है कि सभी नियमों का इसमें उल्लंघन किया गया है।
देखिए, इस विषय पे चूंकि अब एक बार जांच की प्रक्रिया शुरू हो गई है, तो मुझे लगता है कि वह तकनीकी दृष्टि से चलनी चाहिए और तकनीकी गुण दोष के आधार के ऊपर जो भी उचित निष्कर्ष होगा वह सामने आएगा। वैसे टेक्निकल बात तो अलग है, मगर मॉरल और पॉलिटिकल सवाल तो सामने है, जिसका आज तक उत्तर नहीं दिया है कि वो जो शपथ लेते थे, शपथ पत्र भरवाए थे कि हम मकान नहीं लेंगे, आज इतना बड़ा मकान है, तो मतलब ये क्या से क्या हो गए देखते देखते। इस नैतिक सवाल का जवाब आज तक आम आदमी पार्टी ने नहीं दिया।
पांडे जी।
सर मेरा सवाल है, तेईस तारीख को विपक्षी एकता की बैठक बुलाई गई है पटना में, लेकिन आज जो मुलाकात होनी थी नीतीश कुमार और स्टालिन की, वो मुलाकात टल गई। अब तेजस्वी जाएँगे। कहा ये जा रहा है कि स्टालिन ने मिलने से इनकार कर दिया। बीजेपी का क्या होगा?
नहीं, मुझे लगता है कि नीतीश कुमार जी जो अपने को बहुत बड़ा राष्ट्रीय नेता मानते हैं, उनका इतना भारी प्रभाव तमिलनाडु में होगा वोटों के ऊपर, तो शायद इसी कारण से उनको ऐसा लगता होगा कि स्टालिन को कोई समस्या हो रही होगी। मतलब बड़ी आश्चर्य की बात है कि वो नेता हैं जो किसी दूसरे राज्य में कितना वोट प्रभावित कर सकते हैं, कोई भी समझ सकता, पर कोई ऐसी बात नहीं है। देखिए, ये जो तथाकथित विपक्ष की एकता थी जो 23 जून को मिलने वाले थे, ये उतनी ही मजबूत थी जितना बिहार के उस पुल की नींव मजबूत थी जो भरभरा के ढह गया। तो पुल तो टूट ही गया है, अब मांझी भी अलग हो गया है, तो अब भैया की नैया कैसे पार लगेगी ये आने वाला वक्त बताएगा, या यूँ कहें कि वो हकीकत खुद ब खुद उभर के सामने आती जा रही है ज्यों-ज्यों वो इस कदम पर आगे बढ़ा रहे
यतेंद्र जी।
सर मेरा सवाल है शिवसेना सांसद जो उद्धव ठाकरे गुट के हैं, उन्होंने एक यूएन जनरल सेक्रेटरी को एक पत्र लिखा है और 20 जून को विश्व गद्दार दिवस घोषित करने की मांग की है, क्योंकि इसी दिन जो विधायक थे जो बगावत करके सरकार बनाई थी, इस वजह से।
हैं। मेरे विचार से आज की डेट में वो अपनी पार्टी जो कि एक क्षेत्रीय दल था, उस क्षेत्रीय दल को एक क्षेत्र तक सीमित रह गए हैं और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र तक वह लिखने का प्रयास करें तो यह अपने आप में हास्यास्पद है। और मुझे इस बात का बहुत कष्ट भी है कि एक दौर था तमाम विपक्षी सांसद देश के बाहर चिट्ठियाँ लिखा करते थे भारत के आंतरिक मामलों के ऊपर, आज शिवसेना भी उसी दिशा में आगे बढ़ गई। मुझे लगता है एक तरफ मैं कहूँ तो ये भारत की संप्रभुता, भारत की गरिमा, भारत की संवैधानिकता, तीनों पर तो आघात है ही है, मगर मैं ये भी कह सकता हूँ कि इसी प्रकार वो अपना स्वयं का एक प्रकार से मजाक भी उड़ा रहे हैं।
सर, कोर्ट ने सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट के साथ साथ हिंसा पर भी बात करी। उन्होंने कहा है चाहे 2013 हो या 2018, बंगाल चुनाव के दौरान हिंसा का इतिहास रहा है। और उसके साथ साथ एक और चीज कही है कि चुनाव कराने की आड़ में हिंसा की इजाजत नहीं दी जा सकती। इसमें बीजेपी का क्या तर्क है?
देखिए, हमारा तो डे वन से मानना है कि जो कुछ बंगाल में हो रहा है वो कोई स्वतः स्फूर्त हिंसा नहीं है, वो एक प्रायोजित नियोजित हिंसा है और यह वर्तमान चुनाव में नहीं, पूर्ववर्ती चुनावों में दिखाई पड़ चुकी है। मुझे याद है शायद पिछले पंचायत चुनाव में 14 या 15 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी।
यदि इतनी भीषण हिंसा दिखाई पड़ रही है और उसके बाद कोई सरकार यह कहे कि उसे सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं चाहिए, तो मुझे लगता है इससे यह दिखाई पड़ जाता है कि वो किस सीमा तक जाके हिंसा और लोगों की जान की कीमत पर जाकर अपनी राजनीति की रोटी सेकना चाहते हैं। तृणमूल कांग्रेस का यह चरित्र सामने दिखाई पड़ रहा है और जो न्यायालय का ऑब्जर्वेशन है वो बिल्कुल स्वाभाविक है, क्योंकि सिर्फ न्यायालय की क्या बात, हम सब देख रहे हैं मीडिया में, पब्लिक डोमेन में ये सारी रिपोर्ट्स हैं कि हिंसा हो रही है, किस स्तर की हो रही है और इतना ही नहीं किस प्रकार की हो रही है वो भी दिखाई पड़ रहा है।
सर कल योग दिवस है, क्या कार्यक्रम है?
देखिए, आप सभी जानते हैं कि जब हमारी सरकार आई तो उसके बाद एक पहला जो यूनाइटेड नेशंस में जो रेजोल्यूशन आया था प्रधानमंत्री जी के प्रयास से, वो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का था। और अब महत्वपूर्ण बात यह थी कि 170 से अधिक देशों ने संयुक्त राष्ट्र संघ में इसका समर्थन नहीं किया था, वो इसके द्वितीय प्रस्तावक बने थे। They have not just supported this resolution of International Yoga Day, they have become the second proposer, जिसमें 40 से अधिक मुस्लिम देश थे। संयुक्त राष्ट्र के इतिहास में आज तक कोई ऐसा प्रस्ताव नहीं हुआ है 170 से अधिक देश जिसमें दूसरे प्रस्तावक बने हों। यह इस बात का प्रमाण था कि मोदी जी ने किस दृढ़ता के साथ भारत की किस क्षमता को किस रूप में आकर स्थापित करके रखा। और संयोग से योग दिवस पर इस बार स्वयं प्रधानमंत्री जी अमेरिका में होंगे और वहां से मैं कहता हूं कि जब 170 से अधिक देशों में 21 जून को सारे लोग योग करते हैं तो यह दिखाई पड़ता है कि what a positive constructive impact India and Indianness is having, not only on the various countries of the world, even to the every individual in the various countries of the world. Bharat का कैसा सकारात्मक प्रभाव है जो किसी भी व्यक्ति के जीवन पर कितना सकारात्मक प्रभाव डाल सकता है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इस बात को दिखाता है। और यह प्रधानमंत्री जी की दृढ़ता की वजह से भारत की यह क्षमता आज प्रखर रूप में विश्व के सामने स्थापित है।
Sudhanshu sir, yoga day पे ऐड है सर, शफीकुर रहमान बर्क ने मदरसों में योगा सिखाने पे आपत्ति जताई है। उन्होंने बेसिकली कहा है कि आ, मदरसों में योगा नहीं होनी चाहिए। The aim of the government is to obstruct the education. Madrasas are not part of yoga day. So again is trying to communalize the yoga day sir. Samajwadi.
वैसे जहां तक मुझे याद है, खलीफ अल मंसूर ने पतंजलि योग शास्त्र का पूरा अनुवाद किया था अरबी में। आप शफीकुर रहमान बर्क उनसे बड़े आलिम फाजिल हो गए हों तो बात अलग है, मगर यहाँ बात आलिम फाजिल की नहीं है, यहाँ तो बात सियासत की है। अब जिसके जो ये बोल चुके थे मेरे दिल में तालिबान रहता है, उनके दिल में योगा कहाँ से आ पाएगा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।